हेलो, नमस्कार दोस्तों, सुनीता जी के किचन में आप सभी को स्वागत। एक नए रेसिपी रेसिपी में बनेगा मटर के गुदला, साथ में केले का छिलका का तरुआ बनेगा। यही केला है, यही केला के छिलका का आज तरुआ बनेगा। तो चलिए चलते हैं खेतों से ताज़ा मटर तोड़ करके लाएँगे, उसके बाद हम गुदला बनाएँगे। तो चलिए चलते हैं खेतों में, ताज़ा हम मटर तोड़ करके ले आते हैं, उसके बाद हम बनाएँगे। तो मटर के खेत में पहुँच गए हैं तो चलिए मटर तोड़ लेते हैं। हमारे वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। तो चलिए मटर तोड़ना हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक डाली हम मटर तोड़ लिए हैं तो चलिए चलते हैं अपनी किचन की ओर। दोस्तों तो चलिए हम मटर दाना छोड़ा लेते हैं। दोस्तों, आप गुदला खाए हैं कि नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे बिहार का बहुत फ़ेमस है गुदला और केले का छिलका का तरुआ बनाते हैं और खाते हैं। दोस्तों, इसी तरह सभी मटर दाना हम छुड़ा लिए हैं। मटर के गुदला बनाने के लिए हम मटर दाना छुड़ा करके रेडी कर लिए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चूल्हा धरा लेते हैं। दोस्तों, चूल्हा जोड़ लिए हैं, इस पर कढ़ाई चढ़ा देते हैं मटर उबालने के लिए।
दोस्तों, कढ़ाई चढ़ा दिए हैं तब दोस्तों, मटर डाल दिए हैं तो पानी डाल देते हैं मटर उबालने के लिए। मटर उबालने के लिए ढक्कन से ढक देते हैं। दोस्तों, ढक्कन हटा करके देखते हैं मटर उबलाया है कि नहीं। दोस्तों, लगता है जब मटर उबला गया है तो इसको उतार करके हम नीचे रख लेते हैं। दोस्तों, मटर उबाल लिए हैं गोदना बनाने के लिए तो केला भी उबाल लेते हैं। दोस्तों तो एक केला के डंटी है, उसको हम काट देते हैं। दोस्तों, केला काट करके डाल दिए हैं कढ़ाई में तो पानी डाल देते हैं, उबाल लेते हैं। दोस्तों, केला के छिलका के तरुआ बनाने के लिए हम केला भी उबाल लेते हैं। ये ढक्कन से ढक देते हैं। दोस्तों, मटर के गुदला बनाने के लिए मटर उबाल लिए हैं तो चलिए इसको तसला में धो करके हम घोट लेते हैं, उसके बाद हम गुदला बनाएँगे। तो चलिए डाल। दोस्तों तो ये दल घोटनी से हम गुदला बनाने के लिए हम मटर के घोट लेते हैं। गुदला बनाने के लिए हम मटर घोट लिए हैं तो चलिए पानी डाल देते हैं, इसको मिला देते हैं। दोस्तों, गुदला बनाने के लिए ये मटर हम बढ़िया से घोट करके तैयारी कर लिए हैं। तो चलिए देखते हैं हम केला उबलाया है कि नहीं। दोस्तों, लगता है केला उबला गया है, इसको उतार करके नीचे रखते हैं। दोस्तों, केला उबाल लिए हैं तो इसको थाली में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। दोस्तों, केला उबाल लिए हैं तो चलिए कढ़ाई चढ़ा देते हैं गुदला फ्राई करने के लिए। दोस्तों, कढ़ाई गर्म हो गया है तो इसमें सरसों तेल डाल देते हैं। दोस्तों, इधर तेल गरम हो रहा है तब तक हम मसाला ले लेते हैं और फोरन ले लेते हैं। ये जीरा ले लिए हैं, लहसुन ले लिए हैं, मिर्चाई है, ये अदरक है, ये प्याज है, ये तेजपत्ता है। तो चलिए तेल गरम हो गया है तो जीरा डाल देते हैं। उसके बाद हम लहसुन डाल देते हैं, ये अदरक है, ये तेजपत्ता, मिर्चाई है, प्याज है। दोस्तों, सभी फोरन हम डाल दिए हैं तो इसको बढ़िया से चला देते हैं।
ना सुबह दोस्तों, इधर फोरन पक रहा है, तब तक हम मसाला घोट लेते हैं। हल्दी पाउडर है, ये मिर्ची पाउडर है, धनिया पाउडर है तो चलिए पानी डाल करके हम घोट लेते हैं। दोस्तों, मसाला घोट लिए हैं तो चलिए कढ़ाई में डाल देते हैं। इसको बढ़िया से चला देते हैं। दोस्तों, मसाला फ्राई हो गया तो चलिए टमाटर डाल देते हैं, टमाटर भी फ्राई हो जाएगा। तो चलिए टमाटर डाल देते हैं। दोस्तों, टमाटर और मसाला फ्राई हो गया है तो स्वाद अनुसार हम नमक डाल देते हैं, उसको भी बढ़िया से मिला देते हैं। दोस्तों, टमाटर और मसाला बढ़िया से फ्राई हो चुका है तो चलिए हम गुजला के लिए ये डाल देते हैं, फ्राई हो जाएगा। तो डाल दिए हैं तो इसको बढ़िया से चला देते हैं। दोस्तों, गुदला बन करके तैयारी हो गई है तो चलिए उतार करके नीचे रखते हैं। दोस्तों, एक केला उबला हुआ है, केले का छिलका के जो तरुआ हम बनाएँगे तो चलिए इसको हम छिलका के छील लेते हैं। तो दो भाग में हम छिलका के छील लेंगे। दोस्तों, केले का छिलका का तरुआ खाए हैं कि नहीं वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये हमारे बिहारी तरीका से हम केले का छिलका का तरुआ बनाते हैं। दोस्तों, इसी तरह सभी केला के हम छिलका छील लिए हैं। दोस्तों, ये छिलका का तरुआ बनाने के लिए हम बेसन और मसाला ले लेते हैं। दोस्तों, केले के छिलका के तरुआ बनाने के लिए हम बेसन ले लिए हैं तो सबसे पहले हम पाउडर डाल देते हैं, उसके बाद ये धनिया पाउडर डाल देते हैं, उसके बाद ये मिर्ची पाउडर डाल देते हैं, लहसुन डाल देते हैं, स्वाद अनुसार हम नमक डाल देते हैं। उसके बाद हम पानी डाल करके घोल बना लेते हैं बढ़िया से। दोस्तों, केले के छिलका के तरुआ बनाने के लिए हम घोल बना करके तैयारी कर लिए हैं तो चलिए सबसे पहले हम सरसों तेल डाल देते हैं। दोस्तों, तेल गरम हो गया है तो चलिए केले के छिलका के हम तरुआ बनाना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक तरफ तरुआ सीख गया है तो दूसरे बन गया है तो चलिए हम निकाल लेते हैं प्लेट में। दोस्तों, फिर से डाल देते हैं।
दोस्तों, केले के छिलका का तरुआ बन करके तैयारी हो गया है तो इसको हम निकाल लेते हैं। दोस्तों, मटर के गोदला साथ में केला के छिलका का तरुआ चावल बन करके तैयारी हो गया है तो चलिए खिला करके देखते हैं कैसा स्वाद बना। सबसे पहले हम चावल परोस देते हैं। दोस्तों, चावल परोस दिए हैं तो चलिए मटर के गोदिला परोस देते हैं। दोस्तों, गोदिला परोस दिए हैं तो केले के छिलका के तरुआ परोस देते हैं।
तब ना इन्ने से बुआ तनी इन्ने घुस देते यहाँ पर तैयार हो गया तो चलिए हम लोगों को खिलाना स्टार्ट करते हैं। ना उ नहीं आते छी। जो सारू यहाँ से।
दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।